हाईलो एव्रीवान वेलकम तो और यूट्यूब चैनल फैकी टैकी आज के नौलेश्फुल वीडियो में आप सभी का स्वागत है क्या आपने कभी क्रिकेट मैच देखते हैं वक्ते यह सोचा है कि जब मैदान में एक ही पिच पर मैच खेलना होता है तो एक से अधिक पिच क्यों होती है आप सोचते होंगे कि जब एक पिच खराब हो जाए तो दूसरी पिच पर मैच खेला जा सके तो आप गलत है इस वीडियो का अंदर तक देखे और जाने इस प्रेश्ण का उत्तर और कई रोचक तत्य आपने इस लूडो जरूर खेला होगा पर क्या आप जानते हैं कि लू अगर आप इन में से किसी भी प्रेयर को एड करेंगे तो सम नंबर सेवन आएगा अज हर कोई फोन उठाकर हैलो बोलता है लेकिन आपको जानकर आश्यर होगा कि जब 1876 में जब फोन इंवेंट हुआ था तब लोग फोन उठाकर हैलो नहीं अहोई बोलते थे दरसल फोन के इंवेंटर एलेक्जेंडर ग्राम बेल का माना था कि फोन उठाकर अहोई बोला जाए लेकिन बेल के प्रदीदवन्दी महान वेग्यानिक थॉमस एडिसन चाहते थे कि फोन उठाकर हैलो बोला जाए और 1880 आते आते हैलो को अहोई होई के मुकाबले ज्यादा पसंद किया जाने लगा इवेंच्वली सब लोग हेलो बोलने लगे इसलिए हम आजकल फोन उठाकर हेलो बोलते हैं फैक नमबर टू कुत्ते का खयाल आते ही जोड जोसे भोकनी की बाद जहन में आ जाती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसा भी कुत्त है जो कभी नहीं भोकता जी हां बसेन जी कुत्ते की एक ऐसी ब्रिट है जो बिल्कुल भी नहीं भोगती लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो कुछ आवाज ही नहीं निकालते हैं निकालते हैं लेकिन वो आवाज एक सूरीली गाने जिसी लगती है फैक नमबर वन से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत शुकरिया पर आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब करकर बेल नोटिफिकेशन ओन करें जिससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख प कि अगर मैच के दोरान एक पीच खराब हो जाती है तो मैच दूसरे पीच पर कंटिन्यू किया जा सके लेकिन आप गलत हैं आपको इस अतिरिक्त पीच के पीचे का कारण बताता हूं इसमें से प्रत्यक पीच को विभिन मानकों के अनुसार बनाया गया है और इसका उपयोग विभिन उद्देश्यों जैसे की नेट प्रैक्टिस घरेलू क्रिकेट और अंतराश्टी क्रिकेट के लिए किया जाता है इसलिए एक प्रकार का मैच पीच के मानकों के अनुसार बनाया जा सकता है दूसरों पर नहीं शूकि सिंगल ग्राउंड घरेलू अंतराश्टी इसके साथ साथ नेट प्रैक्टिस की जरूरत को भी पूरा करता है इसलिए कई पीचों की जरूरत होती है